हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम साधारण ब्याज से संबंधित बेसिक फार्मूले के देखेंगे, इस पे कुछ एग्जाम्पल भी लगाएंगे जिससे आपको फार्मूले सवालों में किस प्रकार प्रयोग किया जाता है आप इसको अच्छे प्रकार से समझ जाएंगे। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे लिखा है साधारण ब्याज। देखिए इस साधारण ब्याज का farmula होता है मूलधन गुणे दर गुणे समय बटा के सौ। ये आपका साधारण ब्याज से संबंधित एक बेसिक farmula है। आपका दूसरा farmula है कि मिश्रधन बराबर होता है मूलधन धन ब्याज। ठीक है, ये आपके जो दो है फार्मूले हैं, एक बेसिक farmula है। इसके अलावा आपको साधारण ब्याज से संबंधित किसी फार्मूले को याद करने की ज़रूरत नहीं है। इस पे हम कुछ एग्जाम्पल लगाएंगे जिससे आपको फार्मूले अच्छे प्रकार से याद हो जाए। चलिए फ्रेंड्स आपका फर्स्ट क्वेश्चन को यहाँ पे हल करते हैं। आपका फर्स्ट क्वेश्चन है, देखिए यहाँ पे लिखा है आठ सौ रुपया पर पाँच वर्ष का ब्याज तीन सही एक बटा के दो प्रतिशत वार्षिक दर से ज्ञात कीजिए। यानी कि इस प्रश्न में आपको ज्ञात करना है साधारण ब्याज। फ्रेंड्स इस प्रकार के जब भी प्रश्न मिले आपको तो जो पहले लिखा होता है सवाल में तो वो आपका हमेशा क्या होता है, मूलधन होता है। यहाँ पे आप लिखेंगे मूलधन। आपका मूलधन कितना दिया है फ्रेंड्स, आठ सौ रुपया। तो यहाँ पे लिखेंगे आठ सौ रुपया। ठीक है, और देखिए समय, समय के बाद देखिए पाँच वर्ष क्या है आपका समय है, तो यहाँ पे लिखेंगे समय कितना है, पाँच वर्ष। ठीक है, और जो प्रतिशत में दिया रहता है फ्रेंड्स हमेशा दर होता है। ठीक है, तो आपका दर कितना है इस प्रकार पहले लिख लेंगे। ठीक है, दर है तीन सही एक बटा के दो प्रतिशत। इसको भिन्न के रूप में चेंज कर लीजिए। देखिए तीन का दो में करेंगे तीन दूना का छः और एक सात, यानी सात बटा के दो प्रतिशत ये आपका दर है। ठीक है, इसके बाद आपको ज्ञात क्या करना है, ब्याज। तो यहाँ पे लिखेंगे ब्याज, ब्याज बराबर क्वेश्चन मार्क, यानी कि आपको ब्याज ज्ञात करना है। ठीक है, अब देखिए अब साधारण ब्याज का आप farmula लिखिए। देखिए यहाँ पे लिखिए साधारण ब्याज। एक दो बार एग्जाम्पल को हल करेंगे फ्रेंड्स ना, तो अभी आपको फार्मूले याद हो जाएंगे। देखिए साधारण ब्याज बराबर तो farmula मूलधन गुणे दर गुणे समय बटा के सौ। चलिए यहाँ पर रखते हैं मूलधन कितना है फ्रेंड्स, आपका आठ सौ है। जहाँ पे मूलधन लिखा है वहाँ पे मूलधन लिख लीजिए आप। यहाँ पे लिखा है आपका आठ सौ।
देखिए दर कितना है फ्रेंड्स, सात बटा के दो प्रतिशत है, तो यहाँ पे लिखेंगे सात, ठीक। अभी दो को रहने दीजिए, गुणे समय कितना है फ्रेंड्स, पाँच है तो पाँच लिख लीजिए, बटा के सौ है तो सौ लिख लीजिए, गुणे। देखिए यहाँ पे लिखा है सात बटा के दो, तो यहाँ पे लिखेंगे सात बटा के दो, यानी कि हर में दो आ जाएगा। अब इसी को आप फ्रेंड्स हल कर लीजिए। जब इसको हल करेंगे तो आपका एक साधारण ब्याज ज्ञात हो जाएगा। देखिए एक जीरो से एक जीरो कटेगा, एक जीरो से एक जीरो कटेगा, देखिए दो एक दो, दो चौको आठ। अब कितना बच रहा है, देखिए पहले इसको एक बार लिख ले, चार गुणे सात गुणे पाँच। अब इसका आप गुणा करेंगे तो पाँच चौको बीस, सात दूना के चौदह, यानी कि एक सौ चालीस रुपया क्या आ जाएगा फ्रेंड्स, साधारण ब्याज आएगा। फ्रेंड्स इस प्रकार से आप साधारण ब्याज ज्ञात कर सकते हैं। चलिए अगले एग्जाम्पल को देखते हैं। आपका अगला प्रश्न है कि पंद्रह सौ रुपये पर छः महीने का बारह प्रतिशत वार्षिक दर से ब्याज तथा मिश्रधन ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो यहाँ पे पहले लिख लीजिए कि आपका दिया क्या है, दिया है मूलधन। ठीक है, देखिए मूलधन को इस प्रकार लिख रहे हैं, मूलधन कितना दिया है, ये पहला जो दिया था मूलधन होता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पे लिख लेंगे पंद्रह सौ रुपया। ठीक है, और देखिए महीना, महीना मतलब समय आपको पता होगा, तो समय कितना दिया है, समय, समय दिया है छः महीना, छः महीना। ये महीना को वर्ष में बदलना जरूरी है फ्रेंड्स, इसलिए कि देखिए दर जो दिया है आपका वार्षिक दिया है, तो छः महीने को किसमें बदलेंगे, वर्ष में। तो आपको फ्रेंड्स पता होगा कि छः मतलब कि एक वर्ष में कितना महीना होता है, बारह महीना। तो छः महीना दिया है तो इसका मतलब है आधा वर्ष, तो आधा वर्ष छः बटा के बारह, यानी कि इसको हल करेंगे छः एक छः, छः दूना के बारह, यानी कि एक बटा के दो वर्ष हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, इस प्रकार आप चेंज कर सकते हैं वर्ष में। अब देखिए फ्रेंड्स दिया है यहाँ पे बारह प्रतिशत। अभी बताएं जो प्रतिशत में दिया रहेगा फ्रेंड्स हमेशा क्या होता है, दर होता है, यानी कि यहाँ पे दर लिखेंगे कितना है, बारह प्रतिशत। देखिए फ्रेंड्स आपको यहाँ पे दो चीज़ पूछ रहा है, एक तो पूछ रहा है ब्याज और दूसरा पूछ रहा है फ्रेंड्स आपका मिश्रधन। ठीक है, तो अभी आपको ऊपर फार्मूला बताए हैं ब्याज का फार्मूला और मिश्रधन का फार्मूला। तो चलिए यहाँ पे पहले निकालते हैं ब्याज। तो ब्याज का फार्मूला देखिए, देखिए इसी को ब्याज बोले या साधारण ब्याज बोले, इसमें कंफ्यूजन मत हो होइएगा। ठीक है, देखिए मूलधन, मूलधन को इस प्रकार लिखते हैं, गुणे समय गुणे दर बटा के सौ। ठीक है, देखिए मूलधन कितना है आपका, मूलधन है पंद्रह सौ, तो यहाँ पे लिखेंगे पंद्रह सौ गुणा समय कितना आपका, छ, समय क्या है एक बटा के दो वर्ष, तो यहाँ पे एक लिखेंगे और बटा करके यहाँ पे दो लिख लेंगे। ठीक है, एक बटा के दो हो जाएगा गुणे दर कितना है, दर है बारह प्रतिशत, यहाँ पे बारह लिख लेंगे और गुणे क्या करेंगे सौ कर लेंगे। ठीक, ये फार्मूला में सौ है। अब इसी को हल कीजिए, देखिए एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, दो एक दो, दो छक्का बारह हो जाएगा। ठीक है, अब इसका गुणा कर लीजिए। जब आप गुणा करेंगे पंद्रह का एक में करेंगे पंद्रह के पंद्रह, पंद्रह का छः करेंगे पंद्रह छक्का नब्बे। देखिए ये नब्बे रुपये आपको क्या आ जाएगा, ब्याज आएगा, ठीक है। तो नब्बे रुपये आपका ब्याज आ गया। जो यहाँ पे पूछा है ब्याज, तो आपका ब्याज कितना आया, नब्बे रुपया। आपको पूछ रहा है मिश्रधन। देखिए फ्रेंड्स, मिश्रधन का farmula आपको ऊपर बताए हैं। मिश्रधन का farmula क्या होता है आपको याद भी हो गया होगा अभी तक। मिश्रधन का farmula होता है कि मूलधन जो होता है, मूलधन धन, इसमें क्या होता है, ब्याज को आप क्या करेंगे, जोड़ देंगे। तो देखिए यहाँ पे थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं। तो आपका मूलधन कितना है फ्रेंड्स, मूलधन आपका है कितना, पंद्रह सौ। तो यहाँ पे लिखेंगे पंद्रह सौ धन। आपका ब्याज कितना आया फ्रेंड्स, यहाँ पे ब्याज आया नब्बे रुपया, तो यहाँ पे लिखेंगे नब्बे रुपया। इन दोनों का आपस में जोड़िए। जब फ्रेंड्स आप जोड़ेंगे तो जीरो हो जाएगा या नौ होगा, पाँच होगा, एक होगा, यानी कि आपका आ गया पंद्रह सौ नब्बे रुपया। ये जो पंद्रह सौ नब्बे रुपया आ रहा है फ्रेंड्स, आपका मिश्रधन हो जाएगा। तो आपके आंसर आया साधारण ब्याज कितना है, नब्बे रुपया, मिश्रधन कितना है, पंद्रह सौ नब्बे रुपया। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से साधारण ब्याज से संबंधित सभी प्रकार के फार्मूले को लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।